राम निरंतरता भी है राम विवु है विषद है राम व्यापक है विच्व है विश्वात्मा है और इतलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताद्यों तकी नहीं होता है उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी ने कहा है राज्यम दस सहस्त्रानी प्रप्य वर्षानी रागवा अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर पतिष्ठित हुए यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ जब त्रेता में राम आये थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुए थी हजारों वर्षों तक राम विश्वपत्व प्रदर्शन करते रहे थे और इस सभी से प्रतेग राम भक्त से प्रतेग भारतिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्योग का इंतजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस अवसर पर जो दैव जो दैव यह आत्माएं हमें आशिरवात देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पविक्त्रमन से महसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीड़ी को एक काल जईपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीड़ी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी इसलिए मैं कहता हूं यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मंदिर निर्मान से आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यहीं इस पल से समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत के निर्मान की सौगंद लेते हैं राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राश्टन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूग की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक राम से राश्ट तक होना चाहिए हनुमान जी की भक्ती हनुमान जी की सेवा हनुमान जी का समर्पन ये ऐसे गुण हैं जिनने हमें बहार नहीं खोजना पड़ता है झेतना हूँ झाल हमारे समर्पन